दोस्तों, आज मैं काफ़ी दिनों के बाद वीडियो के ऊपर हूँ। मुझे कोरोना पॉजिटिव हो गया था, जिसकी वजह से सत्रह दिन जो है मैं होम क्वारंटाइन में रहा, कमरे में बंद रहा, बिल्कुल नहीं निकला। स्टीम चार पांच बार स्टीम लिया दिन में, गर्म पानी पिया, डॉक्टर की एडवाइस के हिसाब से दवाई ली, रेस्ट किया और सत्रह दिन के बाद मैं जो है कोरोना नेगेटिव हो गया और अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ और अब मैं काम भी करूँगा या यूजुअल करते हैं और भी ज़्यादा जोश से करेंगे। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये कोरोना ईरा के अंदर जो है खासकर सारे लोग अपना ध्यान रखें, मास्क जो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको पूरी तरीके से जो है फॉलो करें, हैं, डिस्टेंस और भीड़ भाड़ से बचें, हैं। तो मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है स्वास्थ्य होना। और दुख की बात है कि दुनिया के अंदर लाखों लोग कोरोना की बीमारी की वजह से जो है मौत हो गई। बहुत जगह तो लोग इसलिए भी मर गए कि उनको प्रॉपर हॉस्पिटलाइजेशन नहीं मिला, हैं। और दे हमारे देश में तो जो सरकारी अस्पतालों की हालत है वो आप सब लोग जानते हैं, और जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो तो हर आदमी जा नहीं सकता वहाँ पर। तो हमें अपना ध्यान जो है खुद ही रखना है। और अच्छी बात है कि अब वैक्सीन इंट्रोड्यूस हो गई है और हमें लगता है कि जल्दी ही हमारे देश में भी लोगों को वैक्सीन मिलेगी और ये दौर जो है गुजरेगा और नया साल जो है मुझे लगता है कि फिर से एक बार वही जैसे पहले हम लोग सब मिलजुल के और एक नॉर्मल लाइफ लीड करते थे, मुझे लगता है फिर से एक बार दौर जो है उस तरीके का आएगा। है हम let us hope कि फिर से वो दौर आ जाए, हैं, जिससे कि हम एक दूसरे को जो है मिल सकें, बात कर सकें, हैं, और फिर से एक बार जो है खुशियों के दौर में गुजरे। Thank you.